हाय गाइस, आपके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है अगर आप एक iPhone 11 यूज़र हो। इस वीडियो को लास्ट तक देखना, कोई स्टेप मिस नहीं करना। मैं आपको iPhone 11 का रिव्यू करके दिखाऊंगा कि iOS 17.1.1 में iPhone 11 कैसी परफॉर्मेंस दे रहा है, क्या इश्यूज आए हैं इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में, और अगर अभी तक आपने ये अपडेट इंस्टॉल नहीं किया तो क्या आपको ये अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए था या फिर नहीं। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आप देख सकते हो मेरा जो iPhone 11 है ना, ये ऑलमोस्ट पर्पल कलर वाला वेरिएंट है जो कि थोड़ी देर बाद लॉन्च हुआ था। सो इस फ़ोन की जो बैटरी हेल्थ है वो 88% थी अपडेट करने से पहले, और आपको मैं फुल डिटेल के साथ इस वीडियो को शेयर करूंगा आपके साथ। सो आप देख सकते हो iPhone 11 के साथ मैंने सारे के सारे टेस्ट वगैरह कर लिए हैं। इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में नेटवर्क टेस्ट कर लिया है और अपनी डिस्प्ले वगैरह का भी इशू चेक कर लिया है कि कोई इशू तो नहीं है। बैटरी हेल्थ वगैरह टेस्ट कर ली है, अपनी डेली यूजेज की एप्लीकेशंस रन करके देख ली हैं, उसी के साथ साथ गेमिंग परफॉर्मेंस भी टेस्ट कर ली है और लोकेशन वगैरह में जब मैं 24/7 लोकेशन ऑन करके रखता हूँ तो कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिलती है बैटरी की तरफ से। सो, सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो मेरी जो बैटरी है ना वो चेंज हो रखी है, लेकिन ओरिजिनल है। इस फ़ोन की जो बैटरी हेल्थ है ना, ये वाली बैटरी की हेल्थ जो 88% है और मैंने थ्री टूल से Computer से चेक की है। अभी भी इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में एक दो हफ्ते के बाद में भी 88 की 88% हेल्थ ही है। सो बैटरी हेल्थ ड्रॉप नहीं हुई इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में। उसी के बाद दोस्तों आपको एक चीज़ दिखाऊं तो इस फ़ोन में जो मेरे को सही चीज़ क्या लगती है कि इस फ़ोन में स्टोरेज बग बिल्कुल भी नहीं है। स्टोरेज बग कहने का मतलब काफ़ी फ़ोन्स में ऐसा हो रहा है कि हमारे केस में आईफोन्स जो है ना वो अपना सिस्टम डेटा बहुत ज़्यादा कलेक्ट करके रख रहे हैं, लेकिन iPhone 11 में मेरे को ऐसा कोई भी इशू देखने को नहीं मिला, बिल्कुल भी नहीं। सो, आपके केस में क्या स्टोरेज बग है या नहीं है, do let me know in the comment section. उसी के साथ दोस्तों आपको कैमरा परफॉर्मेंस की बात करूं तो कैमरा में iPhone 11 में कोई इशू नहीं आया। काफ़ी लोगों ने मेरे को कमेंट किया था, इंस्टाग्राम पे भी किसी भाई का एक मेरे को कमेंट आया कि इस अपडेट के बाद में मेरा कैमरा ख़राब हो गया, ब्लैक हो गया। सो दोस्तों मैं आपको ये कहूँगा कि अपडेट से कैमरा ख़राब नहीं होगा, शायद उस बंदे का फ़ोन ड्रॉप हुआ होगा या फिर वो कैमरा कह लो माल फंक्शन कर रहा है, वो कैमरा ही ख़राब है। अपडेट से कैमरास को कोई इशू नहीं आता। सो, इस चीज़ को मैं क्लियर कर दूं कि सेल्फी कैमरा भी बिल्कुल ओके काम कर रहा है और वीडियो के केस में भी जैसे डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट आईफोन काम करता है वैसे ही हर एक एफपीएस के ऊपर आप अपनी वीडियो शूट कर सकते हो। फोर के सिक्सटी एफ पी एस बड़े आराम से शूट हो रही है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो दोस्तों आप यहां पर Geekbench Scores देख सकते हो। आज ही मैंने ये टेस्ट रन किया है, सी पी यू बेंचमार्क।
मार्क्स तो आप देख सकते हो हिस्ट्री में, तो इस फ़ोन में जो सिंगल कोर की स्कोर्स आ रही हैं वो 1746 आ रहे हैं और मल्टी कोर की स्कोर 4133 है। आपकी केस में क्या ये चेंज्ड है या नहीं, do let me know in the comment section अगर आप भी रन करते हो बेंचमार्क्स को। सो जी पी यू स्कोर्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड के आसपास, थोड़ी सी कम ही है, वैसे काफ़ी शानदार स्कोर्स देखने को मिले हैं। सो मेरे को ये चीज़ पसंद आई कि iPhone 11 जो है अभी भी अपनी जो फास्ट परफॉर्मेंस को मेंटेन करे रखे हुए हैं। सो iPhone 11 एक तरह से न्यूट्रल काम कर रहा है हर एक केस में iOS 17 में। जैसे XR हैंग कर रहा है iPhone XR, जो मैंने iOS 17 में ट्राई किया है, लेकिन iPhone 11 बिल्कुल भी लैग हैंग नहीं कर रहा, जैसे बाय डिफ़ॉल्ट नॉर्मल था वैसे ही काम कर रहा है। चार्जिंग स्पीड्स की बात करूं तो दोस्तों आईफोन नॉर्मली चार्ज हो रहा है, अगर आप फास्ट चार्जर लगाते हो तो काफ़ी फास्टली चार्ज हो जाता है। बाय द वे अभी जो मौसम मेरे केस में मेरे एरिया में ठंडा है, सो जिसके कारण चार्जिंग थोड़ी सी स्लो हुई है। जैसे फ़ोन बिल्कुल ठंडा पड़ा रहता है तो उसको मैं ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जर भी एप्पल का ओरिजिनल यूज़ करता हूँ, तो वो पहले थोड़ा वार्म अप होने में टाइम लेता है। पहले स्टार्टिंग दस पंद्रह मिनट जो चार्जिंग होती है वो थोड़ी स्लो होती है और फिर बूस्ट हो जाता है, एकदम से गर्म होकर बैटरी को नॉर्मल मिनिमल टेम्परेचर मिल जाता है। गेमिंग की बात करूं तो दोस्तों आपको जो है पबजी, अगर आप बेसिक बिगिनिंग ग्राफिक्स पर खेलोगे तो दोस्तों आपको पबजी बहुत स्मूथ रहने वाली है और हीट भी नहीं करेगा इतना ज़्यादा। हाँ आपको पता है कि गेमिंग में फ़ोन हीट करते हैं, वो करेगा ही, लेकिन एक्सेसिव हीट नहीं करेगा। अब जो सर्दियों के दिनों में तो फ़ोन और भी कम हीट करेगा। सो गेमिंग आप बड़े आराम से iPhone 11 अभी भी कर सकते हो iPhone 11 से। गेमिंग के दौरान मैं चार्ज वगैरह नहीं करता हूँ, फुल चार्ज करके अगर मैं एक इरेंगल का फुल कर दूँ ना टेस्ट, एक मैप मैप मैच लगा लूँ तो मेरी 30 से 35% बैटरी ड्रॉप हो जानी है, बस इतना ही। फुल मैप जब वन स्टार्टिंग से लेकर जंप करने से लेकर चिकन डिनर तक आप एक 35% तक चार्ज ड्रॉप कर लोगे फुल मैच में। सो iPhone 11 का रिव्यू मैं आपको पॉजिटिव कहूँगा। बाय द वे अगर आप अपने फ़ोन को अपडेट नहीं करना चाहते तो ना करो, वो सबसे बढ़िया चीज़ है। अगर आपने अपडेट कर लिया है सो आपकी केस में कोई इशू आया या नहीं आया प्लीज़ ज़रूर बताना। So this was the video regarding iPhone 11। कैसी लगी do let me in the comment section. Thanks for watching guys, thank you so much.